Hi everyone welcome back to my YouTube channel. So आज मैं जा रही हूँ Kamla Nagar शॉपिंग करने के लिए। सो, चलो देखते हैं कि मुझे Kamla Nagar में कुछ मिलता है या नहीं because मैं बहुत सारी मार्केट घूम चुकी हूँ मुझे अपने लिए हील्स और इयररिंग्स नहीं मिल रहे। तो let's see Kamla Nagar में मिलते हैं या नहीं। मार्केट के अंदर एंटर करते के साथ ही मैंने देखा कि जो बाहर मार्केट लगती है वो नहीं लगी हुई। कुछ कुछ शॉप्स खुली हुई हैं जाते के साथ ही हमें ये वार्म सा पता नहीं इसे क्या बोलते हैं <laughs> विंटर्स के लिए ये कुछ पता नहीं क्या प्रोनाउंस करते हैं इसे हमें ये दिखे बहुत क्यूट क्यूट। सो ऑब्वियसली ये मैडम मेरे साथ है तो आलतू फालतू चीज़ें तो देखनी बनती है। मुझे एक ये पिंक कलर का ये भी क्यूट लगा, इसमें डिज़ाइंस बहुत सारे थे। मेरे को पर्सनली ये पर्पल वन अच्छा लगा, मैंने इसे बोला कि चल ट्राई करके दिखा मुझे कैसा लग रहा है। <laughs> सो ये इसके ऊपर इसी के जैसे लग रहा है, हैवी हैवी सा। <laughs> सो, मुझे एक और डिज़ाइन दिखा बट ये इतना ज़्यादा अच्छा नहीं था। <laughs> बट मुझे वो पर्पल वन इतना अच्छा लगा तो मैंने कहा चल यार मैं भी ट्राई करूँगी, मेरी वीडियो बना। बट ये काफ़ी क्यूट था। उसके बाद हम थोड़े से आगे गए, हमें एक्चुअली ये विंटर शूज़ लेने थे। पता नहीं यार स्लीपर बोलते हैं शूज़ बोलते हैं, मुझे तो इन लोगों के एग्जैक्ट नाम भी नहीं पता। <laughs> तो हमें कुछ यहाँ पे यहाँ पे काफ़ी सारे डिज़ाइंस थे वैसे, इतने क्यूट क्यूट से। यहाँ पे बहुत सारे डिज़ाइंस थे, बहुत सारे क्यूट क्यूट से। ये वाइट ब्लू भी इतना क्यूट लग रहा था, कितना क्यूट सा दिख रहा है यार ये। <laughs> और एक ये पिंक कलर के बो वाले भी स्लीपर्स थे। बट यार हम लोग जो ढूंढ रहे थे ना, हमें वो नहीं मिल रहे थे। हमें फुल वाले, मतलब जो पीछे से भी कवर हो वैसा वाला कुछ चाहिए था। बट और ऑब्वियसली विंटर्स अब जा रही है तो इतना ज़्यादा स्टॉक नहीं था। एक ये था, ये भी सो सो लगा मुझे, बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं, तो फिर हमने ये स्किप कर दिया। हम लोग जैसे थोड़ा सा आगे गए, हमें अगेन ये पता नहीं पता नहीं क्या बोलते हैं ना ये दिखे, बट हमने अब नहीं लिए। <laughs> उसके बाद फिर हम लोगों को एयरपॉड्स के कवर देखने थे, तो यहाँ पे मुझे काफ़ी सारे डिज़ाइंस दिखे एयरपॉड्स के कवर के। ये वाली शॉप बिल्कुल मैकडी के सामने ही थी, बट मुझे इनके प्राइजेस थोड़े ज़्यादा लगे। ये मतलब थ्री फिफ्टी एयरपॉड्स के कवर के बोल रहे थे, तो मेरे को ज़्यादा लगा, इसलिए हम लोगों ने यहाँ से भी कुछ नहीं लिया। <laughs> एक ये था, ये भी क्यूट सा लग रहा था, बट प्राइजेस बहुत ज़्यादा थे, इसलिए हमने ये स्किप किया। थोड़ा सा आगे गए, हम लोगों को बैग्स दिखे। ये एक ट्रांसपेरेंट बैग था, बट पता नहीं क्यों मुझे इस बार हर जगह के रेट्स बहुत ज़्यादा लग रहे थे, because शायद पूरी मार्केट ओपन नहीं थी, कुछ कुछ शॉप्स थी, तो मे बी शायद वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव भेज रहे थे।
मतलब सॉरी बेच रहे थे। <laughs> तो यहाँ पे भी ऑलमोस्ट बैग सारे थाउजेंड रुपीज़ से स्टार्टिंग थे। तो मुझे यहाँ के भी रेट्स थोड़े से ज़्यादा लगे तो मैंने यहाँ से भी कुछ नहीं लिया। एक ये पिंक कलर का बैग मुझे क्यूट सा लग रहा था, मैंने इसका प्राइस पूछा, ये भी थाउजेंड रुपीज़ का था। आई I mean mean, यार थाउजेंड रुपीज़ का अगर तुम ऐसे बैग ले रहे हो तो थोड़ा सा और इन्वेस्ट करके तुम like H and M Forever के बैग्स भी ले सकते हो। तो मैंने वो पार्ट स्किप कर दिया, मैंने वो नहीं लिया वहाँ से कुछ भी। और फिर हम कोल्हापुरी मार्केट की ओर चले गए और पूरी मार्केट डेकोर हो रखी थी क्योंकि <laughs> आप सब लोगों को पता ही है ट्वेंटी टू को राम जी मंदिर का वो हुआ था इसलिए। सो अब हम गए हैं स्कैलेटोज। स्कैलेटोज में हमने हील्स देखी, पता नहीं क्यों मुझे कुछ भी पसंद नहीं आ रहा यार। मैंने इतनी सारी हील्स देख ली, मुझे कुछ समझ ही नहीं आया। उसके बाद हम मैं किंग्स गई, किंग्स में ना चलो किंग्स में देखते हैं, यहाँ पे मे बी शायद कुछ मिल जाए। किंग्स में देखा यहाँ पे ऑफर्स चल रहे थे, बाय वन आई थिंक पता नहीं क्या टेन परसेंट था, ट्वेंटी परसेंट था, पता नहीं buy two thirty percent off something ऐसे कुछ यहाँ पे डिस्काउंट्स चल रहे थे। मुझे यहाँ पे भी सच बताऊँ ना कुछ भी नहीं मिला अपने लिए और मैं बिल्कुल ऐसी हो गई शिट यार मुझे कुछ पसंद क्यों नहीं आ रहा। उसके बाद मुझे अपने लिए तो कुछ मिला नहीं, बट हाँ इस मैडम जी को अपने लिए हील्स ज़रूर मिल गई। तो फिर इसने शॉपिंग करी, मैंने नहीं करी क्योंकि मुझे कुछ पसंद नहीं आया। मुझे मेरे अकाउंट के लिए ग्रीन कलर के इयरिंग्स चाहिए थे, तो चलो मैंने कहा इयरिंग्स ही ढूंढ लूँ। कमला नगर में इयरिंग्स काफ़ी अच्छी कलेक्शन मिलती है और बहुत रीज़नेबल मिलती है। बट इयरिंग्स ढूँढने देखा, इयरिंग्स में भी काफ़ी इतनी मत्था मारी करने के बाद, इतना ढूँढने के बाद मुझे एक इयरिंग्स समझ में आए, मैंने वो बाय किए। बट घर आके मैंने देखा यार वो मेरे अकाउंट के ऊपर नहीं जा रहे। <laughs> मैं अगेन गई स्कैलेटोज के यार मेरे को कुछ तो मिले, कुछ तो मिले। फिर फाइनली जाके मैंने वहाँ से एक हील्स तो ले ही ली। <laughs>